नमस्कार फ्रेंड्स, आज हम तुला लगन के जातकों के लिए नवंबर का महीना क्या कुछ लेकर के आएगा इसके विषय में चर्चा करेंगे। और ख़ास करके देवगुरु बृहस्पति की राशि परिवर्तन जो 21 नवंबर को मकर राशि से अपनी नीच राशि से जो है वो अपनी शनि की राशि में कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे, उसके बारे में भी चर्चा करेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे वही रिक्वेस्ट रहेगी कि जो लोग मेरे चैनल में नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब द चैनल और एक बेल आइकन है उसे प्रेस कर दें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। तो सबसे पहले हम लग्नेश जो आपका शुक्र है उसकी बात कर लेते हैं। तो लग्नेश तुला लगन वालों का शुक्र जो है इस समय तृतीय भाव में पराक्रम स्थान में, तो यहाँ पे आपके पराक्रम में वृद्धि होने वाली है इस समय, इस महीने। पराक्रम में वृद्धि का मतलब है आप अपने कार्यों जो अभी तक आपने रोक रखे थे या आपके कार्य में कोई गति नहीं थी, तो वहाँ पर ये गति आपको इस समय शुक्र दिलाता हुआ नजर आएगा। और आय के साधनों में, आय के स्रोतों में भी आपके शुक्र यहाँ पे वृद्धि करता हुआ नजर आएगा। उसके अलावा आपका पड़ोस में कोई प्रेम प्रसंग यहाँ पे ये शुक्र क्रिएट करवा सकता है। और शुक्र की जो आपकी तृतीय भाव की जो स्थिति है वो आपके लगन को जो है वो बलिष्ठ करता हुआ नजर आएगा, क्योंकि पराक्रम व्यक्ति जब करता है या पुरुषार्थ के द्वारा, निज पुरुषार्थ के द्वारा आगे बढ़ता है, तो वो अपने घर परिवार में या समाज में जो है वो एक तरह से आदर्श के रूप में देखा जाता है। तो शुक्र यहाँ पर आपको एक मान सम्मान की स्थिति दिलाता हुआ नजर आएगा, या आपके कार्यों में जो है वो सभी को दिखाई देगा कि इस व्यक्ति ने जो है कुछ अचीवमेंट्स की है लाइफ में, और ये समय शुक्र की जो स्थिति है वो आपके अचीवमेंट्स को दिखाता हुआ नजर आएगा। उसके अलावा अष्टम भाव का स्वामी होने की वजह के साथ साथ शुक्र जो है वो आपको आपके गुप्त अंगों में कहीं ना कहीं रोग की स्थिति बनाता है, जैसे कि मूत्राशय की प्रॉब्लम्स है या आपको फिस्टुला हो गया, ये इस तरह की चीज़ों पे शुक्र का थोड़ा सा आपको दुष्परिणाम देखने को मिल सकता है। अदरवाइज शुक्र की स्थिति बहुत उत्तम बनी हुई है। उसके बाद हम बात करते हैं देवगुरु बृहस्पति की। तो देवगुरु बृहस्पति 21 नवंबर को जो आपके मार्गी स्थिति में पंचम भाव में आ जाएंगे, तो बहुत ही उत्तम स्थिति बनी हुई है। लगन पर इसकी दृष्टि रहने की वजह से जो आपके शुभ कार्यों में मन प्रवृत्त होता हुआ नजर आएगा। आपके जो भी कार्य अभी पहले रुके हुए थे वो सभी जो है वो गति पकड़ते हुए नजर आएंगे। गुरु हर तरह से, चाहे वो आपके प्रोफेशन की बात कर लें, जब विवाह नहीं हो रहा था तो उनका विवाह करवा देगा, संतान प्राप्ति ये करवाता हुआ नजर आएगा, विद्या प्राप्ति के लिए ये आपके लिए बहुत उत्तम समय है। कोई प्रॉपर्टी आपकी बिक नहीं रही थी, कोई मकान आप खरीदना चाहते हैं, वो सभी के लिए गुरु जो है वो अच्छे परिणाम यहाँ पर लेकर के आएगा। धन का संग्रह यहाँ पे गुरु करवाता हुआ नजर आएगा। उसके अलावा कहीं सोना भी आप खरीदते हुए नजर आएंगे गुरु की जो ये आपकी कुंभ राशि में स्थिति होने की वजह से। उसके बाद हम बात कर लेते हैं सूर्य ग्रह की। तो सूर्य जो है वो आपका लाभ स्थान का स्वामी है और इस महीने दो राशियों में जाएगा, एक तो आपके लगन में और आपके द्वितीय भाव में। तो लगन में जब तक सूर्य रहेगा अपनी नीच राशि में है, तो यहाँ पर कहीं ना कहीं थोड़ा स्वास्थ्य में हानि दर्शाता है, कॉन्फिडेंस लेवल में थोड़ी व्यक्ति की कमी हो जाती है। तो इस समय जो है वो किसी से वाद विवाद से, उग्रता से आप थोड़ा सा अपना बचाव रखें। हालांकि ये मान प्रतिष्ठा में आपकी वृद्धि सूर्य करेगा यहाँ पर, और सरकारी क्षेत्रों में या सरकार से कहीं ना कहीं आपको ये लाभ की स्थिति दिलाता हुआ नजर आएगा। और उसके अलावा जो आपके दाम्पत्य सुख में भी जो है वो सूर्य आपको अच्छे रिजल्ट यहाँ देता हुआ नजर आएगा। और उसके बाद 16 नवंबर के बाद जब ये आपके द्वितीय भाव में चला जाएगा तो लाभ स्थान का स्वामी धन स्थान में गया है, तो धन की आपके जो आय के जो स्रोत हैं वो बहुत बढ़ते हुए नजर आएंगे और वहाँ से आपको धन इस समय बहुत अच्छा प्राप्त होता हुआ नजर आएगा और धन का संग्रह भी होगा। आपका कार्य जो है वो प्रगति की ओर बढ़ता हुआ नजर आएगा, जिसकी वजह से आपको धन का आगमन इस महीने होने वाला है। तो सूर्य की स्थिति भी बहुत उत्तम बनी हुई है। उसके बाद हम बात कर लेते हैं बुध ग्रह की। तो बुध जो है वो आपका भाग्य स्थान का स्वामी है और व्यय भाव का स्वामी है, और बुध भी इस महीने आपके लगन में और द्वितीय भाव में गोचर करेगा। तो द्वादशेश का लगन स्थान पे जाने का मतलब है कि व्यक्ति का जो व्यय है वो अपने ऊपर व्यक्ति इस समय व्यय करता है, चाहे वो अपने श्रृंगार के लिए पैसा खर्च कर रहा है या अपनी हेल्थ के लिए या अपने मेंटेनेंस के लिए देव आपका बुध जो है उस समय पैसा खर्च करने के लिए आपको प्रेरित कर रहा है। और विदेश यात्राओं की योग भी ये बना रहा है, आपका भाग्य भी बुध इस समय साथ देता हुआ नजर आएगा। और जब बुध आपका 21 नवंबर को आपके द्वितीय भाव में सेकंड हाउस में जाएगा तो धन प्राप्ति के द्वारा आपका भाग्य उदय होगा या भाग्य के द्वारा आपको धन प्राप्ति के अवसर ये गुरु बुध आपको इस समय क्रिएट करता हुआ नजर आएगा। उसके बाद हम बात कर लेते हैं मंगल की। तो मंगल आपके लगन में बैठा हुआ है और आपके सप्तम भाव का स्वामी है और द्वितीय भाव का धन स्थान का स्वामी है। तो यहाँ पर मंगल जो है आपको मांगलिक दोष का निर्माण कर रहा है। तो जिनको भी मंगल की दशा, अंतर्दशा और प्रत्यंतर दशा चल रही होगी तो कहीं ना कहीं पति पत्नी में वैमनस्य की स्थिति ये मंगल कहीं ना कहीं आपके क्रिएट करता है, या मिसअंडरस्टैंडिंग हो गया या समझ नहीं पाना है। और ख़ास करके वैसे भी आपके स्वभाव में उग्रता इस समय इस महीने बनने हुई रहेगी, क्योंकि 16 नवंबर तक सूर्य भी आपके लगन में है और मंगल जैसा क्रूर ग्रह भी लगन में बैठा हुआ है। तो यहाँ पर आपके अंदर क्रोध इस समय ज़्यादा देखने को मिल सकता है। तो इसलिए थोड़ा सा आप अपने आप को इस महीने संयम से और शांति से आगे बढ़ें और व्यर्थ के वाद विवाद से दूर रहें, नहीं तो आपको मंगल भी आपको परेशानी करता हुआ ही नजर आएगा। उसके बाद हम बात कर लेते हैं शनि ग्रह की। तो शनि आपके चतुर्थ भाव में मार्गी स्थिति में गोचर कर रहे हैं, स्वराशि का शनि है, यहाँ पर आपको रियल एस्टेट वाले हो गए या भूमि मकान का पूर्ण रूप से सुख मिलने वाला है। कोई नई ज़मीन अगर आप खरीदना चाहते हैं तो ये शनि के मार्गी होने पर वो सभी कार्य जो अभी तक रुके हुए थे, कोई प्लॉट बेचना चाहते थे, प्लॉट या मशीनरी खरीदना चाहते थे, वो इंडस्ट्रीज इस्टेब्लिश करना चाहते थे, तो अभी शनि की जो मार्गी स्थिति है ये बहुत उत्तम यहाँ पर बनी हुई है। उसके अलावा जो अल्कोहल बीवरेजेस का काम करते हैं उनके लिए भी शनि की चतुर्थ जो ये स्थिति है ये बहुत उत्तम है, तो वहाँ पर उनको भी ये शनि जो है वो लाभ दिलाता हुआ नजर आएगा। उसके अलावा आपका लोहे का कार्य है, लेदर चमड़े इंडस्ट्रीज़ है आपकी, और ये आपका हार्डवेयर वाले हैं उनको भी शनि जो है वो शुभ परिणाम यहाँ पर देता हुआ नजर आएगा। और आपके प्रोफेशन की दशम भाव पर दृष्टि रहने से कार्य व्यवसाय में, कार्यस्थल में भी आपको जो है वो शनि जो है वो अच्छे परिणाम यहाँ पर देगा तुला लगन वालों को। और राहु केतु की बात करें तो राहु आपके अष्टम भाव में है। अष्टम का राहु जो होता है वो अचानक चीज़ें करता है। आपके जीवन में जो भी घटनाएं होंगी वो अचानक होगी, चाहे वो आपको धन प्राप्ति की बात करें या कोई आपके जैसे एक्सीडेंट के योग बनते हैं वो अचानक होता है। तो अष्टम भाव में राहु जो है वो आपको थोड़ा सा जो वाहन चलाते हैं वो थोड़ा संयम होकर के वाहन चलाएं, क्योंकि राहु कई बार एक्सीडेंट की योग बनाता है अष्टम भाव में। उसके अलावा राहु अष्टम भाव में आपके ससुराल पक्ष से आपको धन दिलाता हुआ नजर आएगा और कोई ऐसा पैसा जो आपने कमाया नहीं हो वो प्राप्त हो सकता है। वो सभी चीज़ें आपको, या गड़ा धन जिसको हम आज पुराने ज़माने के हिसाब से कहते थे, तो राहु आपको अष्टम भाव में वो सब दिलाता हुआ नजर आएगा। बात कर लेते हैं केतु की, तो केतु आपके द्वितीय भाव में है। तो जिनको भी केतु की दशा, अंतर्दशा या प्रत्यंतर दशा चल रही होगी तो उनको खास करके जो है वो परिवार से जो है वो संतोष की भावनाएं बनी रहेगी। कुटुंब परिवार में जो है वो असंतोष की स्थिति केतु आपको बना रहा है। और उसके अलावा जो आपका ससुराल है वहाँ पर भी आपके आ, कुछ ना कुछ जो है वो तनाव की स्थिति बनी हुई है। तो केतु के लिए आप जितना भी आप गणेश जी की स्तुति करते हैं उनको आप दुर्वा चढ़ाएं बुधवार वाले दिन, और कुत्तों को भोजन डालें, तो ये आपको केतु फिर आपके बुरे परिणाम नहीं दे पाएंगे। तो ये था तुला लगन वालों के लिए नवंबर के महीने का लेखा जोखा। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। If you like the video, please subscribe the channel. Thanks for watching the video.